प्रयागराज से एक बेहद चौंका देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ पर एक निजी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की घोर लापरवाही का खुलासा हुआ है। सबसे बड़ी बात, ये इतनी बड़ी खबर सामने आ गई, लेकिन हॉस्पिटल का नाम कोई भी खोलने के लिए तैयार नहीं है। इस हॉस्पिटल में एक डेंगू के मरीज को ब्लड प्लेटलेट्स की जगह मौसमी का जूस चढ़ा दिया गया। प्रदीप पांडे जो अब इस दुनिया में नहीं है, 14 अक्टूबर को उनकी तबीयत अचानक बिगड़ी, जिसके बाद फैमिली वाले प्रयागराज के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में प्रदीप पांडे को लेकर गए। प्रदीप पांडे के टेस्ट किए गए, जिसमें पता चला कि उन्हें डेंगू हुआ है और उसके बाद हॉस्पिटल वालों ने कहा कि इनके आठ यूनिट ब्लड प्लेटलेट्स की जरूरत पड़ेगी। परिवार वालों ने मिलकर तीन यूनिट तो इकट्ठा कर लिए, लेकिन पांच यूनिट और अभी बाकी थे। तब हॉस्पिटल में ही किसी ने कहा कि हॉस्पिटल का जो मालिक है उसका बेटा जो है वो आपके लिए ब्लड प्लेटलेट्स के पैकेट्स की व्यवस्था करवा सकता है, जिसके बाद घर वालों ने हॉस्पिटल मालिक के बेटे को पांच यूनिट ब्लड प्लेटलेट्स मंगवाने को कहा, जिसकी कीमत पच्चीस हजार रुपए तय हुई और इसके बाद ब्लड प्लेटलेट्स मंगवाए गए। एक के बाद एक चार ब्लड प्लेटलेट्स के वो पैकेट्स प्रदीप पांडे को चढ़ाए गए और इन यूनिट के चढ़ने के बाद प्रदीप पांडे की हालत सही नहीं बल्कि और खराब हो गई और ऐसी स्थिति हो गई कि उनकी डेथ ही हो गई। परिवार वालों का इल्जाम है कि हॉस्पिटल की तरफ से जो प्लेटलेट्स की यूनिट्स मंगवाई गई थी उनके पैकेट में ब्लड प्लेटलेट्स नहीं बल्कि वो तो मौसमी जूस है। परिवार वालों का कहना है कि हॉस्पिटल ने जो यूनिट्स मंगवाई थी उसमें से एक यूनिट अभी भी हमारे पास है जो हम जांच अधिकारियों को देंगे, क्योंकि इसमें भी ब्लड प्लेटलेट्स नहीं बल्कि मौसमी जूस है। आपको बता दें कि ये ब्लड प्लेटलेट्स के नाम पर गोरख धंधा चल रहा है, क्योंकि ब्लड प्लेटलेट्स का टेक्सचर, उनका कलर और मौसमी जूस का कलर सेम होता है, इसीलिए कई सारे ब्लड बैंक्स इस तरह का स्कैम करते हैं और इसी स्कैम के कारण अब प्रदीप पांडे की डेथ हुई है। परिवार वाले प्रदीप पांडे की डेथ पर जस्टिस की डिमांड कर रहे हैं। वहीं अथॉरिटीज़ का कहना है कि वो जल्द ही इन्वेस्टिगेशन शुरू कर रहे हैं और जो एक यूनिट परिवार के पास बचा हुआ है उसकी भी जांच की जाएगी कि उस पैकेट में वाकई में ब्लड प्लेटलेट्स है या मौसमी का जूस है।